हेलो दोस्तों, आप सभी को नमस्कार और आज की इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज का वीडियो हमारा एफएमसीजी सेक्टर से रिलेटेड होने वाला है और ये स्टॉक जो है एफएमसीजी का बहुत बड़ा नाम है और day to day daily use में हमारे घर में बहुत सारी आइटम जो है वो इसी कंपनी की होती है। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मत मिस कीजिएगा। मेरे जो नए व्यूअर्स है जो मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस आई बटन पे क्लिक करके आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिएगा, या फिर आपके राइट हैंड बॉटम कॉर्नर पे जो आइकन है उस आइकन पे क्लिक करके भी मेरा चैनल आप सब्सक्राइब कर सकते हो। और जो दोस्त मेरे जिन्होंने अपना Demat Account नहीं खोला है या फिर आप नया Demat Account खोलना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने ANGEL BROKING की लिंक दे रखी है, उस लिंक पे जाके आप अपना फ्री Demat Account खोल लीजिएगा। उसके कई सारे फायदे हैं, जैसे कि आपको फर्स्ट ईयर का एनुअल मेंटेनेंस चार्ज बिल्कुल फ्री मिलेगा और भी कई सारे फायदे हैं। तो फटाफट जाइए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखी है, उस लिंक पे जाके क्लिक कीजिएगा और अपना Demat Account खोल लीजिएगा। तो आज का वीडियो जैसे मैंने आपको बताया एफएमसीजी सेक्टर का बहुत ही बड़ा नाम है। तो इस वीडियो को शुरू करने के पहले मैं आपको कुछ चीजें बताना चाहता हूँ, जैसे कि ये वाली जो वीडियो थी टाटा मोटर्स की, इसमें मैंने आपको बताया था टू फोर्टी, टू फिफ्टी के टारगेट्स आने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए मेरे फर्स्ट सेकंड टारगेट्स ऑलमोस्ट आ चुके हैं और जो शॉर्ट टर्म मीडियम टर्म के लिए प्रॉफिट बुक करना चाहते हैं वो बुक कर लीजिएगा। आपको नीचे में अगर ये 200, 210 के आसपास मिले तो वापस आप बाय कर सकते हो फॉर द लॉन्गर टर्म। मैंने जैसे आपको टारगेट्स बताए हैं तो मेरे टारगेट्स टाटा मोटर में 500 प्लस के हैं, वो वीडियो देख लीजिएगा, मेरे चैनल पे आपको इस प्लेलिस्ट में भी मिल जाएगी, तो आप देख लीजिएगा, ठीक है। और एक जो मेरा स्टॉक है एसबीआई, उसमें भी आपके अराउंड अबाउट 300 के टारगेट्स आ चुके हैं। अगर आपने प्रॉफिट नहीं बुक किया है तो आप पार्शियली प्रॉफिट बुक कर सकते हैं और आप डिक्लाइंस में यानी कि नीचे आप वापस बाय कर सकते हो। जो थर्टी फर्स्ट दिसंबर वाली जो वीडियो थी उसमें मैंने आपको बताया था, तो जो फर्स्ट टारगेट्स है उसमें अचीव हो चुके हैं बहुत सारे स्टॉक्स में, जैसे कि मान एल्यूमिनियम है, ठीक है, एनआईटी है, डेल्टा कॉर्प है, तो बहुत सारी जो स्टॉक्स है वो वापस नीचे भी आए हैं, तो आप डिक्लाइंस में वापस बाय भी कर सकते हो। जैसे कि फंडामेंटली ये स्टॉक्स बहुत करेक्ट हैं, तो आप वीडियो देख लीजिएगा, उसमें सारी डिटेल्स दी गई है, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज का वीडियो जो होने वाला है मेरा ITC के ऊपर। जी हाँ, हमारी जो कंपनी है ITC, इसके कई सारे प्रोडक्ट्स आपने देखे होंगे, हमारे डे टू डे लाइफ में बहुत सारे प्रोडक्ट्स हम यूज करते हैं ऑलरेडी। और जैसे कि एक कंपनी टोबैको के नाम से ही जानी जाती है फॉर सिगरेट्स, तो यहाँ पे देखिए ये पेंडेमिक के टाइम पे देखिए ये स्टॉक 150 के आसपास, 140 के आसपास भी गया था, बट ये ग्रेजुअली बढ़ा है, कुछ ज्यादा मूवमेंट इस स्टॉक में आई नहीं है। और अब ये स्टॉक देखिए धीरे धीरे करके एक लेवल्स अपनी अप कर रहा है। अब तक देखिए ये स्टॉक नीचे की लेवल्स पे पड़ा रहा था, 160 से लेके 180 और 190 की लेवल्स पे ही घूम रहा था। अब स्टॉक ने देखिए 200 से लेके 210, 10-20 के आसपास जाने की ये जो मूवमेंट है ये स्टार्ट की है। तो इस वीडियो को मैं आपको बताऊंगा ये स्टॉक कंपनी करती क्या है, आप थोड़ा सा डिटेल्स भी बता दूंगा इसके ऊपर और फिर मैं इसको टेक्निकली भी आपको बताऊंगा। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मत मिस कीजिएगा, पूरा वीडियो देख लीजिएगा और प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करते रहिएगा। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप अगर सब्सक्राइब करेंगे तो मुझे ऐसे ही एक बूस्ट मिलता रहेगा कि आपके लिए ऐसे ही सारे वीडियोस जो है टाइम टू टाइम आप तक लाता रहूँ। तो इस कंपनी की हम लोग वेबसाइट पे चलते हैं, पहले देख लेते हैं क्या इनके ब्रांड्स है, क्या प्रोडक्ट्स है। आपको जल्दी जल्दी एक छोटा सा जिस्ट दे देता हूँ कंपनी के बारे में, फिर मैं आपको टेक्निकली इसके टारगेट्स भी बता दूंगा। तो देखिए मैं आपको ITC के मेन वेबसाइट पे ले आया हूँ। ये अबाउट अस है इनका, ठीक है। तो यहाँ पे आप बिजनेसेस में जाके आप सारी इंफॉर्मेशन ले सकते हो। देखिए ITC is one of the India's foremost private sector companies with gross values of देखिए 76,000 करोड़ का है इनका जो ग्रॉस सेल्स वैल्यू है, ठीक है। नेट प्रॉफिट ऑफ 15,000 प्लस के ऊपर के जो है 15,000 करोड़ के ऊपर के इनके जो प्रॉफिट्स है, नेट प्रॉफिट है एज ऑन 31 मार्च 2020 के ये जो ईयरली रिजल्ट है उसका मैं आपको डेटा बता रहा हूँ, ठीक है। ITC has a diversified presence in FMCG, जो fast moving consumer goods items जो होते हैं वो होटल्स में भी है, ये पैकेजिंग में भी है, देखिए paper boards and speciality papers में है, एग्री बिजनेस भी है इनका खुद का, ठीक है। तो कई सारे सेक्टर्स में ये ऑलरेडी अवेलेबल है। देखिए ITC इसकी सारी इंफॉर्मेशन दी गई है। मेनली देखिए एक जो है इनका point, ITC's business and uh, value chains create sustainably livelihoods for more than 6 million people, a majority of whom represent to the poorest in rural India. यानी कि छोटे से छोटे गांव में भी इनके प्रोडक्ट्स जो है वो पाए जाएंगे आपको और यूज के लिए आते हैं इनके प्रोडक्ट्स, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इनकी सारी इंफॉर्मेशन दी गई है, क्या क्या ब्रांड्स है, टोटली रैंक देखिए number 3 globally in food industry for ECG performance. तो इसकी सारी आपको अचीवमेंट्स और हिस्ट्री भी दिखाई जाएगी। इनके बिजनेसेस देखिए, ITC के बिजनेसेस क्या है, देखिए फास्ट मूविंग कंज्यूमर आइटम्स में देखिए सिगरेट्स एंड सिगार्स, फूड्स में है, पर्सनल केयर्स में है, एजुकेशन एंड स्टेशनरी में है, लाइफस्टाइल रिटेलिंग में है, सेफ्टी मैचेस में है, अगरबत्तीज एंड धूप में भी है। देखिए होटल इंडस्ट्री में है, पेपर जैसे paper boards and speciality papers में बताया आपको, packaging, agri business, agri business में देखिए agri commodities and rural services है, agri agri base business I limited, e Chaupal में है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में भी है ये ITC ब्रांड वर्ल्ड। इसमें जाके आप क्लिक करके आप इसकी सारी इंफॉर्मेशन देखिए यहाँ पे दे सकते हो डिटेल्स में, देखिए, ठीक है।
तो यहाँ पे इसकी सारी इंफॉर्मेशन दी गई है ब्रांड्स में, देखिए इसकी, ठीक है। इनकी जैसे ये ग्रुप कंपनीज है, इसकी ये ग्रुप कंपनी इसकी सारे नाम है। यहाँ पे ब्रांड देखिए, अगर आपको ब्रांड स्पेसिफिकली ब्रांड देखने होंगे तो देखिए फूड आइटम्स में आशीर्वाद जैसे आटा है, ठीक है, सनफीस्ट जो हमारे चिप्स और जो बिस्किट्स जो होते हैं, ठीक है, कुकीज़, किचन्स ऑफ इंडिया, ये पी, ठीक है, बी नेचुरल, देखिए इनका सारा जो इन्फॉर्मेशन आपको दिया गया है पर्सनल केयर में क्या क्या आइटम है। ज़्यादातर आपने फियामा, विवेल, एंगेज जो डियो होते हैं उनका नाम सुना होगा, सेवलॉन, ठीक है, ये सब सारी इन्फॉर्मेशन है। एजुकेशनल जैसे आपने देखा था तो यहाँ पे सॉरी यहाँ पे देखिए क्लासमेट और पेपर क्राफ्ट, ये इनका एजुकेशन सिस्टम में इनका जो प्रोडक्ट है वो है। मैच मैच मैचेस एंड अगरबत्तीज में देखिए मंगलदीप, होम लाइट्स, एम, ठीक है, लाइफस्टाइल में डब्ल्यू एन एस। तो यहाँ पे ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक दे दूंगा, तो वहाँ पे जाके आप इसकी सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हो, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इस कंपनी का एक हल्का सा हम सेल्स और क्वार्टरली रिजल्ट्स देख लेते हैं, इनका हम लोग शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देख लेते हैं। तो देखिए इस कंपनी का जो सितंबर का रिजल्ट आया था, जो क्वार्टर टू का रिजल्ट था, वो जून से भी अच्छा था। और लास्ट सितंबर अगर आप देखोगे 2019 का अगर आप कंपेयर करोगे तो उससे भी सेल्स देखिए 12,867 के सेल्स थे, जहाँ पे सितंबर 2020 के सेल्स के आंकड़े जो आए थे वो बहुत ही अच्छे थे, 13,147 के थे। तो यहाँ पे देखिए एक्सपेंडिचर 9,151 का एक्सपेंडिचर हुआ था। अर्निंग देखिए बिफोर जो टैक्स रहता है वो यहाँ पे 4,578 आया था, जबकि लास्ट क्वार्टर जो 2019 सितंबर का क्वार्टर था वो 5,000 के ऊपर के इनके रिजल्ट थे। नेट प्रॉफिट अगर आप देखोगे तो यहाँ पे कम हो गया है कंपेयर टू लास्ट जो 2019 क्वार्टर का जो रिजल्ट आया था उससे 4,173 करोड़ के आए थे, बट 2020 के सितंबर क्वार्टर में 3,418 के हम लोग आए थे। बट अगर आप जून के क्वार्टर से कंपेयर करोगे जो कि 2,567 करोड़ के प्रॉफिट थे, उसके मुकाबले बहुत ही अच्छे नेट प्रॉफिट आए। देखने वाली बात यही होगी कि आने वाले क्वार्टर जो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट जो अभी इस महीने या फिर अगले महीने में आएंगे उसमें परफॉर्म कैसे करेगा, तो उसके ऊपर ध्यान रहेगा, तो वो भी आपको एक ध्यान देना पड़ेगा स्पेशली, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये जो है इनका शेयर होल्डिंग पैटर्न है, ठीक है। ये जो ग्रे लाइन है यहाँ पे डीआईएस है, जो डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स है, वो 43.55% डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स है यहाँ पे। और एफआईआई का होल्डिंग देखिए 12.96 है, और बाकी 43% के जो शेयर्स हैं वो रिटेल इन्वेस्टर्स यानी कि पब्लिक के पास है। तो एक अच्छी खासी ओवरऑल देखिए अगर आप देखोगे तो मोस्ट ऑफ द चंक इनका प्रमोटर्स के हाथ में है, जैसे कि डीआईएस और एफआईएस उनके ही हाथ में है। तो यहाँ पे आप उसकी सारी इंफॉर्मेशन देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे एक आपको इन्फॉर्मेशन भी दी गई है, यहाँ पे देखिए mutual funds have increased holdings from four nine point four five percent to nine point nine five in September quarter. तो यहाँ पे आपको देखिए हर क्वार्टर में आपको म्यूचुअल फंड जो है वो बाय करते दिखेंगे, क्योंकि एक एफएमसीजी सेक्टर का बहुत ही बड़ा नाम है ये स्टॉक। तो आपको भी मुझे लगता है कि यहाँ पे ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि ये स्टॉक आपको आने वाले टाइम में एक अच्छे रिटर्न्स जनरेट करके दे सकता है। तो अब देखते हैं इसका जो मेन जो है टेक्निकल पार्ट, कैसे ये कंपनी आगे जा सकती है, यानी कि स्टॉक प्राइस कैसे आगे मूव कर सकता है, मैं आपको बताता हूँ। चलिए देखते हैं इनका टेक्निकल चार्ट। देखिए आपको ले आया हूँ यहाँ पे टेक्निकल चार्ट और ये डेली चार्ट है। मैं आपको इसको वीकली का पे कर लेता हूँ क्योंकि आपको पोजिशनली बताना चाहता हूँ कि पोजिशनली ये स्टॉक कैसे ऊपर की तरफ निकल सकता है। तो यहाँ पे इसमें जो अभी ब्रेकआउट निकल के आ रहा है, देखिए 200 के ऊपर जैसे ही निकला था ये स्टॉक ऊपर की तरफ गया था, two hundred and seventeen, two hundred and nineteen के आसपास गया था और उसके बाद से वापस एक हल्का सा रिबाउंड जो आया था, रीटेस्ट किया है जो इसने जो लेवल ब्रेक किए थे 200 के, एक मेजर लेवल जो ब्रेक किया था 200 का, यहाँ पे देखिए ये जो लेवल्स है, यहाँ पे अगर आप देख रहे हो तो ये यहाँ पे देखिए 200 के जो लेवल्स है यहाँ पे रीटेस्ट किए हैं इस स्टॉक ने और वापस इस हफ्ते में स्टॉक वापस ऊपर की तरफ निकल रहा है। अगर ये स्टॉक 220 रुपीस का जो ये हाई है अगर ये निकालता है तो ऊपर की तरफ इस स्टॉक में आपको 235 रुपीस तक के, 35 टू 40 रुपीस तक के लेवल्स इजीली आएंगे। ठीक है, तो ये शॉर्ट टर्म व्यू है मेरा, जो 240 लेवल्स आपको अगर जो शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेड लेना चाहता है तो इसमें आपको 240 तक के लेवल्स इसमें आपको बहुत जल्द दिखाई देंगे। तो यहाँ पे आप एक छोटा सा स्टॉप लॉस रख के जो है 200 का स्टॉप लॉस जो है वो रख के आप ऊपर की तरफ 240 तक के टारगेट, 235 टू 240 तक के टारगेट इसमें एक्सपेक्ट कर सकते हो ऊपर की तरफ। ठीक है, लॉन्ग टर्म के लिए जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए रखना चाहते हो स्टॉक, एक पोर्टफोलियो स्टॉक भी है, हाई डिविडेंड्स भी देता है, तो यहाँ पे डिविडेंड भी देखिए आपको हर साल के आसपास एक आपको डिविडेंड पेइंग स्टॉक है ये, तो बहुत ही बढ़िया स्टॉक है, इसमें आपको इन्वेस्ट करना चाहिए मेरे हिसाब से, क्योंकि यहाँ पे नीचे की तरफ आपको बहुत ही लोअर लेवल्स पे दिख रहा है और यहाँ से ऊपर की तरफ बहुत ही इसमें अपसाइड अभी भी बाकी है। तो जैसे कि लॉन्ग टर्म में आपको बताना चाहता हूँ, इस स्टॉक में आपको 300 तक के लेवल्स इजीली आते हुए दिखेंगे फॉर द लॉन्ग टर्म. यहाँ पे देखिए ये जो लेवल्स है 300 के, ये इस लेवल, ये जो लेवल्स है आपको इजीली इस स्टॉक में आएंगे। तो पहला जो शॉर्ट टर्म के लिए जैसे पिक मैं आपको बता रहा था 235 से 240 का ये शॉर्ट टर्म आपको है। उसके बाद आपको एक पॉइंट मिलेगा जहां पे 265 और 260 के आसपास ये स्टॉक रुक सकता है, यानी कि स्टेप बाय स्टेप बढ़ेगा। या आपको आ, मैं ये बताना चाहता हूँ कि स्टॉक एकदम से कोई भी लेवल्स पे जाएगा नहीं सीधे सीधे। ये स्टॉक आपको देखिए थोड़ा सा मूव देगा, जैसे कि देखिए यहाँ पे 160 लेवल से लेके ऊपर तक आया, ये 200 के तक आया, 220 तक गया, वापस देखिए 200 तक आया, अब वापस ऊपर निकलने की कोशिश कर रहा है। तो ये ऐसे ही होगा स्टॉक मार्केट, आपको जो चीजें ऊपर एकदम एक लाइन में जा रही है वहां पे बहुत ही रिस्की ट्रेड होता है। और ये देखिए ग्रेजुअली बढ़ रहा है, यानी कि इसमें स्ट्रेंथ है और यहाँ पे लोअर लेवल पे बाइंग आएगी। 200 के लेवल्स एकदम सेफ लेवल्स होंगे अगर आपको ये 200 के लेवल्स के आसपास मिलता है आने वाले टाइम में, तो यहाँ पे आपको बाइंग सजेस्ट करूँगा। ऊपर की तरफ आपको इजीली इसमें टारगेट जो है वो 300 रुपीज तक के टारगेट्स स्टॉक में आपको इजीली आते हुए दिखेंगे, जो कि मेरे इसमें 50% के टारगेट्स आपको इजीली ये स्टॉक दे देगा। तो अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए ये स्टॉक लेना चाहते हो तो आपको इसमें वन सिक्सटी रुपीज का स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा। जी हाँ, यहाँ पे वन सिक्सटी रुपीज का स्टॉप लॉस आपको लॉन्ग टर्म के लिए है। जो शॉर्ट टर्म के लिए इसमें ट्रेड लेना चाहते हैं वो 200 या फिर 200 के नीचे हल्का सा, जैसे कि one ninety eight, one ninety nine के आसपास का स्टॉप लॉस लगा सकते हैं शॉर्ट टू मीडियम टर्म के लिए। और ऊपर की तरफ टारगेट्स जो है वो फर्स्ट टारगेट two thirty five, two forty और टू सिक्सटी का टारगेट्स के लिए आप इसमें बने रह सकते हो with stop loss of one ninety eight और वन नाइन्टी नाइन। और अगर आप लॉन्ग टर्म ट्रेडर हो तो इसमें 160 का एक सेफ स्टॉप लॉस लगा लीजिए। आप 180 तक अगर ये स्टॉक आता है तो एक्यूमुलेट कर लीजिएगा ये स्टॉक। 180 टू 200 एक एक्यूमुलेशन जोन होगा इस स्टॉक के लिए। ऊपर की तरफ इसमें टारगेट जो है वो फर्स्ट टारगेट्स आपको 250, 260 तक के टारगेट्स आएंगे। सेकंड टारगेट मेरा जो होगा वो 300 का होगा। इसमें लॉन्ग टर्म के लिए आपको बाय बना के चलना है। बहुत ही अच्छा स्टॉक है, आने वाले दिनों में एफएमसीजी सेक्टर एक बहुत ही बढ़िया मूव दे सकता है और अभी फिलहाल एक सेफेस्ट बेट मानी जाएगी, क्योंकि जैसे निफ्टी और बैंक निफ्टी हाइस पे चल रहे हैं और यहाँ पे एफएमसीजी अभी फिलहाल ज़्यादा कुछ परफॉर्म नहीं कर रहा है, बट आने वाले दिनों में जैसे कि हम बोलते हैं एक डिफेंसिव सेक्टर माना जाता है एफएमसी एफएमसीजी सेक्टर, तो यहाँ पे आपको बाय करके चलना होगा। तो आई होप आपको ये स्टॉक पसंद आया हो और आई होप आपको ये स्टॉक बहुत सारा पैसा कमा करके दे आने वाले टाइम में। और देखिए ये एक अच्छे खासे ब्रेकआउट लेवल पे भी खड़ा है, तो यहाँ पे एक अच्छी खासी बाइंग आप कर सकते हो। ऊपर के लिए टारगेट्स आपको इजीली 250, 260 और 300 के टारगेट्स के लिए आप बाइंग कर सकते हो। और फॉर द लॉन्गर टर्म अगर आप कोई बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग टर्म के लिए भी निवेश करना चाहता है तो ये स्टॉक आपको बहुत अच्छा पैसा और बहुत अच्छा रिटर्न्स दे सकता है, क्योंकि यहाँ पे आप डिविडेंड्स भी आपको हाई जो डिविडेंड पेइंग कंपनी है ये वो उन कंपनियों में से है, तो आप इसमें एक लॉन्ग इनिशिएट कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे सेफ और have good day. Thank you.